अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे।
सुबह का समय हो गया है, यहाँ पर उठ गए हैं।
सुबह का समय हो गया यहाँ पर हम उठ गए हैं।
आज का ब्लॉगिंग में हम क्या क्या करेंगे आप लोग के पास शेयर करेंगे।
आज का ब्लॉगर में क्या क्या करेंगे आप लोग के पास शेयर करेंगे। अगर मेरा ब्लॉगिंग चैनल आप लोग को पसंद है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
अगर मेरा ब्लॉगिंग चैनल आप लोग का पसंद है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
तो चलिए हम चलते हैं।
आज हम ब्लॉगिंग चैनल में छोटा सा टिप्स लेके आए हैं और गर्मी का सीज़न आ गया है। गर्मी का सीज़न में ठंडा पानी का ज़रूरत पड़ता है। जब ठंडा पानी का ज़रूरत पड़ता है तो हम लोग चले जाते हैं मार्केट। मार्केट से हम लोग नया घड़ा ख़रीद के लाते हैं, लेकिन आज के बाद हम लोग मार्केट नहीं जाएंगे, नहीं घड़ा ख़रीद के लाएंगे। तीन साल अगर पुराना घड़ा आपका पास है तो वह भी एकदम नया जैसा ठंडा पानी देगा। यहाँ पर हम तीन साल का पुराना घड़ा दिखा रहे हैं। ये तीन साल से हम इस्तेमाल करते हैं घड़ा को। हर सीज़न में हम घड़ा ख़रीद के नहीं लाते हैं। एक बार ख़रीद के लाने के बाद तीन साल चार साल इस्तेमाल करते हैं और बहुत ही अच्छा ठंडा पानी रहता है। एकदम फ्रिज भी फेल हो जाएगा, इतना ही ठंडा पानी रहता है। गर्मी का मौसम आते ही ठंडा पानी का इस्तेमाल होना शुरू हो जाता है। सोचे हम आज जब घड़ा निकाले रहे हैं तो एक छोटा सा टिप्स बना के आप लोग के पास शेयर करेंगे। ये वाला टिप्स आप लोग का ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और बहुत ही काम आने वाला है और बहुत ही पैसा बचत होने वाला है टिप्स में। अक्सर क्या होता है, हम लोग मार्केट चले जाते हैं जैसे ही गर्मी का सीज़न आता है तो, और मार्केट से हम लोग नया घड़ा ख़रीद के लाते हैं। लेकिन नया घड़ा ख़रीद के लाने का ज़रूरत नहीं है। तीन साल चार साल का पुराना भी घड़ा आपका पास है तो एकदम नया बन जाएगा और एकदम ठंडा चिल्ड पानी देगा। अब देखिए यहाँ पर हम जो बर्तन धोते हैं वही वाला यहाँ पर हम लेंगे। एकदम फ्रेश लेना है, जो बर्तन धोते हैं वो वाला नहीं लेना है, एकदम नया लेना है। काहे कि यहाँ पर हम घड़ा साफ़ कर रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर हम नया लेंगे। और यहाँ पर हम एक कटोरा में पानी लिए और पानी लेने के बाद अच्छी तरह से पूरे घड़ा को हम इस तरह करके मिलाएंगे। पहले सबसे पहले यहाँ पर हम घड़ा को भिगाएंगे। इस तरह करके घड़ा को भिगाने के बाद जितना भी इसका घड़ा में छेदा है वो छेदा अच्छी तरह से निकल आएगा। और हल्का हल्का इसको हम घिसेंगे, जितना भी ये काला जो है वो काला सब हट जाएगा और बहुत ही चिल्ड पानी देगा। इस तरह तीन साल का रहे या चार साल का रहे घड़ा, कितना पुराना रहे, लेकिन एकदम नया जैसा आपका पानी देगा, एकदम चिल्ड पानी देगा। गर्मी का पता भी नहीं चलेगा, इतना चिल्ड पानी देगा, इतना ठंडा पानी देगा। और देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से भिंगा रहे हैं। ये वाला ट्रिक अगर आप लोग इस्तेमाल कीजिएगा तो आपका नया घड़ा ख़रीदने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। एकदम पुराना घड़ा भी एकदम चिल्ड पानी देगा। गर्मी आते ही हर घर में ठंडा पानी का ज़रूरत पड़ता है। फ्रिज का पानी कितना रखेंगे, फ्रिज का पानी रखते रखते आदमी बोर हो जाता है, तुरंत फ्रिज का पानी ख़त्म हो जाता है। इसीलिए घड़ा का इस्तेमाल कीजिए और घड़ा का पानी पीजिए। इसमें बहुत सारा फ़ायदा भी रहता है और इसमें कुछ नुकसान भी नहीं होता है। और फ्रिज का पानी में बहुत सारा नुकसान होता है, इसीलिए फ्रिज का पानी में आते ही इस तरह करके घड़ा को साफ़ कीजिए और पानी रख दीजिए। एकदम चिल्ड पानी, एकदम ठंडा पानी देगा। गर्मी का एहसास नहीं होगा, इतना ठंडा पानी रहेगा।
और घड़ा का पानी में क्या होता है कि फ्रिज में रखना नहीं पड़ता है, ये बहुत ही आसानी से अपने आप सब निकाल कर करके पी सकता है। दोबारा यहाँ पर हम लोग पानी नहीं भरना पड़ता है। एक ही बार एक घड़ा में पानी डाल दीजिए अच्छी तरह से धो करके सवेरे, और फिर एक दिन के लिए एकदम निश्चिंत हो जाइए, अपना अपना सब पानी निकाल करके पिएगा। और फ्रिज में क्या होता है, पानी ख़त्म हो गया फिर पानी भरो, फिर पानी ख़त्म हो गया फिर पानी भरो, उसमें एक टेंशन भी रहता है, उसमें सारा बीमारी भी रहता है। अब देखिए इतना सारा मेरा अंदर से गंदा निकला है, देखिए घड़ा का अंदर से। अभी एक सिगरेट अभी हम डाले नहीं, वो डालने के बाद जितना भी गंदगी है सब निकल जाएगा और जितना भी घड़ा में छेदा बंद हुआ है वो छेदा अच्छी तरह से खुल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से धो लेंगे फ्रेश पानी से और उसका देखिए यहाँ पर हम अंदर को अच्छी तरह से साफ़ कर लिए हैं, कितना गंदगी निकला है। यही सब जब छेदा बंद हो जाता है तो पानी ठंडा देना बंद कर देता है। तो सोचते हैं हम लोग चलो नया मार्केट से ख़रीद के लाते हैं, ठंडा पानी देता ही नहीं है। लेकिन थोड़ा सा मेहनत करने से आपका पैसा भी बचत हो जाएगा और ठंडा पानी देना शुरू हो जाएगा। देखिए कितना सारा गंदगी निकला है, यही सब छेदा सब बंद हो जाता है, इतना सारा गंदगी निकलेगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम दो जगह रखे हैं आप लोग को दिखाने के लिए। देखिए कितना सारा गंदगी निकले, यहाँ पर कितना सारा गंदगी निकला है। जो पानी रखते हैं हम लोग यहाँ पर काय बढ़ जाता है, वही वाला है। अब यहाँ पर हम घड़ा को अच्छी तरह से धो लेंगे। यहाँ पर देखिए घड़ा का चमक देखिए कितना सुंदर दिख रहा है, लग रहा है यहाँ पर हम नया घड़ा खरीद के लाए हैं उसी तरह दिख रहा है। और एकदम यहाँ पर चिल्ड पानी देगा, एकदम ठंडा पानी देगा, आपका एहसास भी नहीं होगा गर्मी का, इतना ही ठंडा पानी देगा। कितनों पुराना घड़ा रहे इस तरह करके धोइए। और यहाँ पर हम एक ट्रिक दिखाते हैं, वो वाला अगर कीजिएगा तो एकदम ठंडा से ठंडा पानी देगा और आपका पता भी नहीं चलेगा गर्मी किस तरह कटा है। देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से घड़ा को साफ़ कर लिए हैं, अंदर और बाहर हम अच्छी तरह से धो लिए हैं। अब यहाँ पर हम एक ट्रिक दिखाते हैं, यहाँ पर हम क्या देंगे। देखिए यहाँ पर जो अंदर में कितना सारा गंदगी था वो निकल गया है और बाहर में भी कितना सारा काला काला था वो भी मेरा अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। जितना भी छेदा बंद हो गया था सब अच्छी तरह से खुल गया है। अब यहाँ पर एक चम्मच अंदर में संधो नमक देंगे। संधो नमक में ज़्यादा ही काम करता है, नॉर्मल नमक जो होता है उससे ज़्यादा कहीं संधो नमक में काम करता है। पुराना घड़ा निकालिएगा तो यही वाला ट्रिक इस्तेमाल कीजिएगा, एकदम चिल्ड पानी देगा, एकदम ठंडा पानी देगा, गर्मी का एहसास भी नहीं होगा आपका, गर्मी किस तरह कटा है। नया घड़ा भी फेल हो जाएगा, इतना ही ठंडा पानी देगा। और घड़ा खरीदिए और चार साल निश्चित रहिए, एकदम कोई टेंशन नहीं है। जब भी गर्मी आएगा ये वाला ट्रिक इस्तेमाल कीजिए और अच्छी तरह से साफ़ करके और पानी रख सकते हैं। अब यहाँ पर अब फिर से हम एक चम्मच लेंगे और अच्छी तरह से यहाँ पर हम मिला लेंगे पूरे चारों तरफ से यहाँ पर हम मिला लिए हैं। अब यहाँ पर ऊपर वाला पार्ट को अच्छी तरह से रगड़ेंगे। जितना भी यहाँ पर छेदा बंद हुआ है वो अच्छी तरह नमक दे करके अच्छी तरह से घिसने से क्या होता है, जितना भी आपका छेदा बंद हो गया है वो अच्छी तरह से क्लीन हो जाएगा और एकदम चमक भी आएगा नया घड़ा जैसा। देखिए यहाँ पर हम नज़दीक से दिखा रहे किस तरह मेरा घड़ा में चमक आने लगा है। लग रहा है हम नया खरीद के लाएँ उसी तरह, और इतना ही ठंडा पानी देगा। इस घड़ा वाला टिप्स आप लोग का कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब यहाँ पर हम अच्छी तरह से चारों तरफ घीस लिए हैं। अब यहाँ पर हम एकदम साफ़ पानी में हम धोएंगे। अब देखिए घड़ा का चमक किस तरह लग रहा है। हम लोग क्या करते हैं, जब गर्मी का सीज़न आता है तो हम लोग तुरंत चल जाते हैं मार्केट, और मार्केट से हम लोग नया घड़ा खरीद के लाते हैं और पुराना वाला हम लोग रख देते हैं। लेकिन पुराना वाला इस तरह करके इस्तेमाल कीजिएगा ना तो नया वाला भी फेल हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम दिखाते हैं फिर से कितना गंदगी निकला है। सेंधा नमक दे करके धोए तो देखिए इतना सारा गंदगी निकला है। अब मेरा घड़ा एकदम अच्छी तरह से क्लीन हो गया है। अब यहाँ पर हम कुछ नहीं डालेंगे, पानी से अच्छी तरह से यहाँ पर हम धो करके दिखाते हैं मेरा घड़ा कितना साफ़ हो गया है। जब तक बाहर का हवा अंदर तक नहीं घुसेगा घड़ा में तब तक ठंडा पानी नहीं आएगा। छेदा बंद हो जाने से क्या होता है, वो पानी अच्छी तरह से ठंडा नहीं हो पाता है, इसीलिए हम लोग साइड में रख देते हैं और नया घड़ा खरीद के लाते हैं। और इस तरह करके साफ़ करके अगर घड़ा में पानी भरिएगा तो आपका बाहर का जो हवा रहता है वो अंदर तक जाएगा और बहुत ही ठंडा पानी देगा, एकदम लगेगा फ्रिज से भी फेल हो जाएगा, इतना ही ठंडा पानी देगा। और पीने भी एकदम मीठा लगेगा लगेगा यहाँ पर हम घड़ा को हम अच्छी तरह से धो करके हम साफ़ कर लिए। देखिए अंदर वाला पार्ट किस तरह मेरा एकदम साफ़ हो गया है। सेंधा नमक देने से एकदम क्लीन हो जाएगा। इस तरह करके घड़ा धोइएगा तो एकदम साफ़ हो गया है। देखिए किस तरह बाहर और अंदर दोनों अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। देखिए यहाँ पर हम नज़दीक से दिखा रहे हैं। आपका पैसा भी बचत हो जाएगा और आपका समय भी बच जाएगा। कहीं आने जाने में बहुत ही समय लगता है, वो भी बच जाएगा और जो पुराना घड़ा है वो भी इस्तेमाल में लग जाएगा। देखिए यहाँ पर हम हाथ में घिस के दिखाते, ज़रा सा मेरा और गंदगी नहीं निकल रहा है। अब मेरा ठंडा पानी देने का लायक हो गया है। पुराना घड़ा भी आप कितनों दिन का रहेगा तो इस तरह कीजिए और पानी रखिए, एकदम ठंडा से ठंडा पानी देगा और पीने में बहुत ही मज़ा आएगा, एकदम मीठा लगेगा पानी पीने में। ये वाला टिप्स अगर आप लोग का पसंद है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा Soni Home Vlogs चैनल में।